नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे पेटीएम, जिसको हम लोग one 97 communication के नाम से जानते हैं। और इस न्यूज़ में अगर हम लोग देखें, इस शेयर में काफ़ी नेगेटिव न्यूज़ निकल के आ रही है, जिसका इंपैक्ट हम लोग को आज देखने के लिए मिला है। शेयर 12 परसेंट तक डाउन आप लोग को देखने के लिए मिला है। हम लोग देखें तो कल के दिन जो शेयर क्लोज हुआ था अप्रोक्स 785 775 के समथिंग 775 के समथिंग क्लोज हुआ था। और आज जो ओपनिंग हुई थी इस शेयर की 700 690 के आसपास ओपनिंग हुई थी, यानी कि शेयर में काफ़ी बड़ी गिरावट हम लोग को देखने के लिए मिली है। तो इस समय आप लोगों को बताऊँ, बिल्कुल पैनिक नहीं होना है आप लोग को पेटीएम को लेकर, क्योंकि जो न्यूज़ है उसको आप लोग को पूरा समझना पड़ेगा ध्यान से। अब देखिए जो न्यूज़ क्या कहती है, जो आरबीआई है उनको कुछ जो इनके डाटा सर्वर्स थे पेटीएम के, उनमें कुछ आप लोग को जो आरबीआई को तो उनको थोड़ी सी त्रुटि लगी थी, यानी कुछ डिफॉल्ट लगा था, जिसके चलते उन्होंने एक नोटिस दिया पेटीएम को कि भैया आप जो है अभी जो आप लोग पेमेंट कर रहे हो या आप लोग नए यूजर क्रिएट कर रहे हो उनको अभी आप लोग रोक दीजिए, और जो जो आपके ऐप में या आपके कंपनी के जो कंस्ट्रक्शन चल रहा है उसमें अगर आप लोग को ये कुछ इंप्रूवमेंट करते हैं उसके बाद हम लोग आपको परमिशन दे देंगे दोबारा से, या इन केस अगर आप लोगों को कोई भी नया यूजर ऐड करना तो आप लोग आरबीआई की परमिशन से लेके उस यूजर को ऐड कर सकते हैं अपने पेटीएम पर। लेकिन इस चीज में यहाँ पे जो आरबीआई ने ये एक चीज कंफर्म कर दी है कि जो भी आपका सारा डेटा है वो सारा का सारा डेटा आपको इंडिया में ही स्टोर रखना होगा और इंडिया के बाहर आप लोग डेटा नहीं भेज सकते। अगर आप लोग को पता हो कि यही सेम सिनेरियो कुछ टाइम पहले मास्टर कार्ड के साथ भी हुआ था, जिसके तो सिर्फ उनके तो जो ट्रांजेक्शन थे उन तक भी बैन लगा दिया था। तो आप लोग को इससे बिल्कुल पैनिक होने की कोई बात नहीं है। हम लोग देखिए जो इस जैसे ही जो पेटीएम होगा, हालांकि काफ़ी बड़ी कंपनी है, वो इस प्रॉब्लम को काफ़ी जल्दी सॉल्व कर लेगी और जैसे ही वो उस चीज़ को सॉल्व करती है अपने डेटा सेंटर इंडिया में क्रिएट करती है और जितना भी सारा डेटा है उसको इंडिया में अगर वो इम्पोर्ट जैसे ही इम्पोर्ट कर लेगी, आरबीआई उसको दोबारा से परमिशन दे देगा कि भैया आप लोग दोबारा से इस शेयर में जो सॉरी आप लोग दोबारा से अपने जो पेटीएम से उनको पेटीएम के जो कस्टमर्स है उनको ऐड कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो एक जो अभी करंट सिनेरियो है, जो करंट यूजर है पेटीएम में, जो करंट यूजर है उनको कोई भी उनको कोई भी जो आरबीआई है किसी चीज़ की रोक टोक नहीं दी है, वो इजीली पेमेंट कर सकते हैं, पेमेंट ले सकते हैं। सिर्फ जो न्यूज़ निकल के आई है, आरबीआई ने मना करा है कि आप लोग न्यू यूजर ऐड नहीं कर सकते। तो आप लोग को पूरा का पूरा सोचना समझना होगा पेटीएम को लेकर कि ये जो न्यूज़ निकल के आ रही है इसमें आप लोग को इतना स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। जो इतना बड़ा हम लोग को पेटीएम आज गिरावट देखने को मिली है, इसका पूरा पूरा से हम लोग देखें तो पूरा पूरा इंपैक्ट हम लोग को जो है आरबीआई की जो पेमेंट थी उन्हीं से हम लोग को देखने को मिला है। तो आप लोग को न्यूज़ सही से समझ में अगर आ गई है तो बहुत अच्छी बात है। और हम लोग अगर इसके चार्ट के बारे में देख लेते हैं तो इसका जो है चार्ट में हम लोग को पेटीएम से हमें इस समय स्टेबिलिटी देखने के लिए मिल रही थी। उनको पूरी पूरी उम्मीद थी कि यहाँ से ये शेयर बाउंस बैक कर सकता है, 840 तक हम लोग को ये शेयर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। लेकिन आज मार्केट खुलते साथ हम लोग को जो न्यूज़, ये न्यूज़ अप्रोक्स सैटरडे के समथिंग सैटरडे के आई थी, उसके बाद हम लोग को इतना नहीं लगा था कि I hope कि लोग समझ जाएंगे, लेकिन इतना लगा था जिसके चलते हम लोग को इस शेयर में काफ़ी बड़ी गिरावट देखने को मिली है। लेकिन अब बात आती है कि अब आप लोग क्या करना है। तो देखिए अगर आप लोगों ने, कुछ लोगों ने नाइन नाइन्टी पे खरीदा होगा, कुछ ने एट सेवेंटी पे खरीदा होगा, एट एट्टी पे खरीदा, तो उन लोगों के पास बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है कि इस समय आप लोग अपने जो एवरेज है, जो आप लोग का एवरेज है, उसको कम कर सकते हैं। और आने वाले टाइम में ये बात चाहे इसे बिल्कुल सेट है कि जैसे ही पेटीएम में जो तो अभी त्रुटि देख रही है, जो डेटा डेटा सेंटर की प्रॉब्लम है, वो जैसे क्लियर हो जाएगी, ये शेयर आप लोग को दोबारा से इसी प्राइस सेगमेंट में घूमता हुआ नजर आ सकता है। तो ये करंट सही समय है, आप लोग पैसा इन्वेस्ट कीजिए पेटीएम में और आने वाले टाइम में प्रॉफिट कमाइए पेटीएम से। हालांकि कुछ टाइम में हम लोग को ये शेयर और थोड़ा बहुत गिरता हुआ दिखाई दे सकता है। तो हम लोग बात करें इस शेयर की, हम लोग गिरावट अभी 600 तक जाते हुए दिखाई दे सकती है ऐसे इस चल न्यूज़ के चलते, क्योंकि पेटीएम को थोड़ा सा टाइम लग सकता है इस चीज़ को कंटिन्यू करने में। इस चीज़ को दोबारा से जो डेटा सेंटर है वो काफ़ी बड़ा प्रोसेस होता है, डेटा सेंटर को वहाँ से कहीं और जो अदर कंट्री में इस्टेब्लिश है वहाँ से डेटा इंडिया में ट्रांसफर करने का। तो आई होप आप लोग पूरा न्यूज़ का सिनेरियो सही से समझ गए होंगे, क्या से न्यूज़ है, क्यों है, किस लिए। तो मैं मिलूंगा जल्दी आपसे अगली वीडियो में। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक करना मत भूलना। मैं मिलूंगा जल्दी आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, have a nice day, see you soon.